सात बजे से ए एन एम पाँच बारह भर्ती में ट्विटर कैंपेन रखा गया है और जो हैशटैग हमने आपको दिया हुआ है कृपया आप वही हैशटैग यूज करें। कल किसी दूसरे हैशटैग के साथ भी बहुत सारे लोगों ने ट्वीट और रीट्वीट किया था। अब हमें नहीं पता कि आपको वो जानकारी कहाँ से मिल गई, दूसरे हैशटैग के साथ आप ट्वीट और रीट्वीट कर रहे हैं। जो पहली बात तो वो हैशटैग मैं देख रहा था कि काफ़ी समय पहले से उसको प्रयोग किया जा रहा है। हैशटैग पुराना होने पर वो हैशटैग ट्रेंडिंग में नहीं आता है, चाहे कितना भी आप ट्वीट रीट्वीट कर लीजिए उस पर। सेकेंड चीज़ देखिए, जब हमने कल ट्विटर कैंपेन रखा था, एक हमने हैशटैग भी बना करके दिया, तो उस स्थिति में या तो जो पुराना वाला हैशटैग है जिस पर लोग ट्वीट रीट्वीट कर रहे थे, तो आप किसी अलग दिन ट्विटर कैंपेन कर लेते, मैं भी आपका साथ देता। आपकी मुहिम हमारी मुहिम है, हम सबकी एक मुहिम, हम सब लोग एक सम, एक साथ मिल करके कार्य करेंगे, संगठित होकर के, तो उसका सकारात्मक परिणाम मिलेगा, उसमें जल्दी सफलता मिलेगी। अलग-अलग कार्य करते रहेंगे तो क्या मतलब है, सबका उद्देश्य तो एक है, ज्वाइनिंग लेटर मिलना, पोस्टिंग होना। अब वो जो पुराना वाला एक है, एक हैशटैग है सात हज़ार एक सौ नवासी ए एन एम दो हज़ार बाईस पोस्टिंग, तो वो हैशटैग से बिल्कुल भी ये मतलब नहीं होता है कि आप दो हज़ार बाईस में ज्वाइनिंग पोस्टिंग की मांग कर रहे हैं, या फिर जो हमने हैशटैग दिया है तो उससे ये थोड़ी होता है कि नहीं उसमें हमने दो हज़ार बाईस नहीं लिखा है तो मतलब दो हज़ार बाईस में ज्वाइनिंग लेटर नहीं मिलेगा। जब भी कोई आप ट्विटर कैंपेन करते हैं तो उसका तुरंत परिणाम आप अपेक्षा करते हैं शासन से, सरकार से, वो बिल्कुल अंडरस्टूड होता है उनको। और हैशटैग केवल और केवल अपने मुहिम को बताने के लिए एक कीवर्ड होता है और उसी हिसाब से हमने एक हैशटैग चूज किया था। जिनके जिला प्रेफरेंस हो चुके हैं उनको ज्वाइनिंग लेटर मिलना है। ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा तो पोस्टिंग तो ऑटोमेटिकली होगी, या फिर आपको पोस्टिंग नहीं दी जाएगी। सिंपल सी बात है, अगर ज्वाइनिंग लेटर अगर आपको मिल जाएंगे तो पोस्टिंग आपको बिल्कुल मिल जाएंगे, चाहे दस दिन बाद मिले, पाँच दिन बाद मिले। ज्वाइनिंग लेटर जिस दिन आपको मिला, नियुक्ति पत्र जिस दिन आपको मिला, उसी दिन से आप विभाग के हिस्सा बन जाएंगे। तो जो हैशटैग हमने आपको दिया हुआ है, कृपया आप उसी हैशटैग के साथ सभी लोग ट्वीट और रीट्वीट करें। आज ये दूसरी बार, दूसरे दिन लगातार यहाँ पर हम ट्विटर कैंपेन कर रहे हैं और इसके बाद कल से फिर आप जो आप हैशटैग बताएंगे उसी हैशटैग से कर लिया जाएगा। कोई एक नया हैशटैग आप लोग फिर से बना लें। हैशटैग ज़्यादा पुराना होने पर ट्रेंड नहीं करता है, ध्यान दीजिएगा। आप चाहे कितना भी उसमें ट्वीट रीट्वीट कर लीजिए, जोर लगा लीजिए। दूसरी चीज़ है कि जो हमने हैशटैग दिया है आज हमने परिवर्तित नहीं किया है, क्योंकि कल हैशटैग ट्रेंडिंग में आते आते रह गया था। तो एक हैशटैग आप दो या तीन दिन यूज कर सकते हैं। कल जो हमने यूज किया था वही हैशटैग आज यूज करने से उसके ट्रेंडिंग में आने की ज़्यादा संभावना रहेगी, कल तक रहेगी। उसके बाद फिर अगर यूज करते हैं बार बार तो फिर वो हैशटैग ट्रेंडिंग में आना मुश्किल हो जाता है। या तो फिर आप दो चार दिन गैप करके फिर वापस से उस हैशटैग को यूज करिए तो ठीक है। लगातार आप रोज़ अगर आप दिन भर ट्वीट करते रहते हैं, फिर अचानक से आप ट्विटर कैंपेन के लिए उसी हैशटैग को प्रयोग करते हैं तो ट्रेंडिंग में आने में दिक्कत होती है। कुछ रूल होते हैं ट्रेंडिंग के, और मैं एक नहीं कम से कम अभी तक मोर देन फिफ्टी प्लस में अभी तक जो है ट्विटर कैंपेन चला चुका हूँ। खाली यूपी ट्रिपल एस सी की भर्ती बता रहा हूँ, बाकी अदर भर्तियों को ले लेंगे कम से कम more than hundred Twitter campaign.
यहाँ पर तो मतलब आप लोग करते हैं ट्वीट रीट्वीट, बहुत ज़्यादा जानकारी मतलब सभी को नहीं हो पा रही है। अदरवाइज़ थोड़ा सा अगर हम लोकेशन चेंज करके अगर दो ढाई सौ लोग भी अगर हम ट्वीट रीट्वीट करते हैं तो अपना हैशटैग एक घंटे के अंदर अंदर ट्रेंडिंग में आ जाएगा। बट वो चीज़ें आप कर पाएंगे तो। लेकिन अभी यहाँ पर जो सिंपल हमें पहले ट्वीट करना है फिर रीट्वीट करना है, सात बजे से है और जो हमने आपको हैशटैग दिया है इसी हैशटैग के साथ आप सभी लोग करिए। हैशटैग का सिर्फ इतना पर्पज़ होता है, एक की, एक की सेंटेंस होता है, एक की वर्ड होता है, जिससे ये पता चलता है कि इस भर्ती के ये अभ्यर्थी, इनकी ये मांग है। और जब भी आप कोई कैंपेन करते हैं तो इसका मतलब होता है कि तुरंत आप उस पर कार्रवाई चाहते हैं, मतलब तुरंत आपको joining letter दिए जाएं इस भर्ती में। बाकी हम लोग कल दूसरा कोई एक हैशटैग चूज कर लेंगे। जैसा आप लोग, हमने आप लोगों से पूछा भी था कि आप लोग हैशटैग बता दीजिए। एक दिन पहले हमने एक कम्युनिटी पोस्ट भी किया था, तो उस समय एक भी कमेंट ऐसा नहीं आया था कि हमें कोई हैशटैग किसी ने बताया हो। तो आप हैशटैग बताएंगे भी नहीं, और जब हम हैशटैग बताएंगे तो फिर आप दूसरा हैशटैग यूज करेंगे, तो क्या मतलब है फिर उस मुहिम का। ठीक है, सात बजे से सभी तैयार हैं। सबसे पहले ट्वीट करिएगा सभी लोग अधिक से अधिक, और आज हैशटैग में कोई स्मॉल लेटर यूज मत करिएगा, कहीं पर अनावश्यक रूप से कोई स्पेस ना हो जाए। जो हमने आपको हैशटैग बताया है बिल्कुल सेम वही आपको हैशटैग उसी तरह से लिखा हुआ रहना चाहिए, कोई भी उसमें आप परिवर्तन नहीं करेंगे। और टैग जरूर करेंगे स्वास्थ्य मंत्री को, मुख्यमंत्री को, UPSSSC को। शुरू के आधे पौने घंटे तक ट्वीट करना है, केवल रीट्वीट करना मत शुरू कर दीजिएगा स्टार्टिंग से। पहले केवल ट्वीट करिए पंद्रह बीस पच्चीस पचास जितना आप कर सकते हैं, उसके बाद रीट्वीट करिए। आज हैशटैग ट्रेंडिंग में आना ही चाहिए, पूरी कोशिश हम लोगों की रहनी चाहिए। धन्यवाद।